गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह आंदोलन के दौरान सबसे महत्वपून बात की हिंदू मुस्लिम सत्भा जिसमें प्रिटिश सरकार द्वारा किये गए अत्याचारों से कंधे से कंधा मिला कर जूझने की हिंबत उपची थी मुसल्मानों ने हिंदू नेताओं को मस्चितों में भाषन देने के लिए बुलाया स्वामी शद्धानन्द ने दिल्ली की जामा मस्चित में भाषन दिया दिसंबर 1919 में कॉंग्रेस का अधिवेशन अम्रत्सर में प्वाव अम्रत्सर के इस कॉंग्रेस अधिवेशन में श्री निवास शास्त्री, मदन मोहन मालविये, श्रीमती एनिवसन, बाल गंगाधर तिलक, अलिबंधू, मौलाना मुहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, स्वामी श्रधानन्द और चित्रंजन दास आदी अनेक स्वाधी नेता मौजूद थे, गांधी जी भी इस अफसर पर उपस्थित थे, इस अधिवेशन के अध्यक्ष, मोतिलाल नहरू, हाला की नरंदल के थे, लेकिन प्रिटिश सरकार के नीतियों से तंग आकर उन्होंने भी सकती का रुख अपना लिया था, उन्होंने कहा, हम वैचारिक स्वत्तन्तता चाहते हैं, इस अधिवेशन में स्वागत समिती के अध्यक्ष की हैसियत से स्वामी श्रधानंद ने हिंदी में भाशन दिया था, और उन्होंने श्रुताओं को भारत माता के पुत्र तथा पुत्री कहकर सम्भूद दिया था, प्रथम विश्वयुद्ध के दौरान तुर्की मित्र देशों के खिलाफ रड़ा था, इसके लिए ब्रिटिश नेताओं ने उसे भनुसा दिलाया था, कि तुर्की सामराज्य को कोई नुकसान नहीं होने दिया जाएगा, लेकिन युद्ध समाप्त होने पर ब्रिटिश सरकार ने न सिर्फ तुर्की सामराज्य का विखुतन करने का फैसला किया, बलके सुल्तान की मान हाने भी की, इस से भारतिय मुसल्मानों का ब्रिटिश सरकार के नीतियों पर से विश्वास उठ गया, उन्होंने परिटिश सरकार की इस कारवाई की जोरदार खिलाफत की, भारत में चले इस खिलाफत आंदोलन के प्रमुक नेता थे, मुहम्मद अली, शौकत अली, अबुलकलाम आजाद, कॉंग्रस ने मुसल्मानों के साथ पूरी सहानुपू तिगर्ट की, और नवंबर 1919 में जब दिल्ली में अखिल भारतिये खिलाफत सम्मेलन हुआ, तो उसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की, गांधी जी ने इस अफसर पर लोगों को यही समझाया, कि समस्या को हल करने का एक मात्र हल, असहयोग आंदोलन है, इसे खिलाफत आंदोलन के नेताओं ने भी स्विकार किया, 20 फरवरी 1920 को कलकत्ता में हुए खिलाफत सम्मेलन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आजाद में की, इस सम्मेलन में असहयोग आंदोलन पर एक तरस्ताफ पास किया गया, और बिटिश सरकार को खिलाफत आंदोलन का मतलब समझाने के लिए एक प्रतिनिधी मंडल 22 मई 1920 को केंद्रिय खिलाफत कमिटी की बैचत में ये तै किया गया कि वो अहिंसक्त असहयोग आंदोलन में शामिल होंगी, अबुल कलाम आजाद ने इस बारे में स्वर्ष्ट ऐलान किया, अगर भारत आजाद हो जाता है और उसकी अपनी सरकार का शासन होता है, जो मुसल मान हमलावरों से अपने देश की रक्षा करें, चाहे वो हमलावर मुसलमान हो या स्वर्म खलीफा ही क्यों लाओं गांधी जी ने भी इस बारे में कहा था मैं भारतिय होने के नाते अपने अन्य भारतिय भाईयों के कश्ट संकतों में भागेदार होने के लिए प्रतिबद्ध हूँ अगर मैं मुसल्मानों को अपना भाई मानता हूँ तो ये मेरा कर्तव है कि अगर मुझे उनका पक्ष न्याय संगत लगता है तो मैं उनकी पूरी शक्ती से मदद करूँ 9 जून को खिलाफत कमिटी की बैचत इलाहबाद में ही उसने असहयोग के चार मुद्देताय की खिताबों और उधों का त्याग, सरकारी सिविल सेवाओं से इस्तीफा, पुलिस और सेना की सेवा से त्याग पत्र और टाक्स देने से इंकार करना जुलाई 1920 में सिंध में खिलाफत सम्मेलन हुआ जिसमें गांधी जी भी मौजूग थे उन्होंने 23 करोड हिंडूओं को आवाज दे कि वो 7 करोड मुसल्मान भाईयों की सहायता के लिए आगे आए 28 जुलाई 1920 को गांधी जी ने खोशना की कि असहयोग आंदोलन पहली अगस्त से उपवास और प्राथरा के साथ शुरू हुगा लोकमान ने बाल गंगाधर तिलक ने भी असहयोग कारेक्रम को अपना पूरा समर्थन देने का वचन दिया किन्तु दुर्भाग गिवश पहली अगस्त की प्राथा से पूर्वी रात को उनका देहान थो गया उनकी अर्थी को कंधा देने वालों में गांधी जी, शौकतली और डॉक्टर किचलू प्रमुक थे गांधी जी ने कहा था मेरा सबसे प्रवल सहारा मुझसे छूट गया वो जो मनुश्यों का सिर्मौर था नहीं रहा सिंग गर्जना शान्त हो गई आने वाली असंख्य पीडियों तक हम उसे आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में याद रखेंगे ये पीडियां उसका स्मरण एक ऐसे आदमी के रूप में करेंगी जो जनता के लिए जिया और जिसने जनता के लिए जीवन विसर्जित कर दिया आईए हम उनकी वीर्ता उनकी साधगी उनके अध्भुद अध्वय वसाए और उनके देश प्रेम को अपने जीवन में अपना कर भारत के एक मात्र लोक मानने का चिरस्थाई स्मारग बनाए पहली अगस्त 1920 को सारे देश में पूरे जोश के साथ असहयोग आंदोलन शुर दूर दूर तक दौरा किया लोगों में उत्साह जगाया और हिंदू-मुस्लिम एकता पर जोर दिया इससे जनता में ना सिर्क जेतना आई बल्कि असहयोग आंदोलन का संदेश भी प्लेला चार सितंबर को कलकत्ता में कॉंग्रिस का अधिवेशन हुआ लाला लाश्पत्राय इसके अध्यक्ष थे इस अधिवेशन में आंदोलन के प्रस्ताप को मुहमद अली जिन्ना को छोड़कर सभी नेताओं का समर्थन लिला इसके बाद जब नाकपुर में 26 दिसंबर से 31 दिसंबर 1922 तक कॉंग्रिस का अधिवेशन हुआ तो यहां भी जिन्ना को छोड़कर सभी ने एक मत से असहयोग प्रस्ताव की पुष्टी करती है इससे कॉंग्रिस एक ऐसी संस्था के रूप में उभर कर आई जिसका उद्देश्य स्वाधीनता संग्राम का संचालन करना था गांधी जी के नित्रत्व में असहयोग आंदोलन बहुत जोरूं से चला इस अंदोलन में हिंदू मुसल्मान दोनों ने कंधे से कंधा मिलाकर और पूरे जोश के साथ भाग दिया बड़ी संख्या में मुसल्मान कॉंग्रिस में भंती हो गए काशी विद्यापीट, गुजरात विद्यापीट, जामिय मिलिया इसलामिया, बिहार विद्यापीट, तिलक महराष्ट्र विद्यापीट, आदी अनेक राष्ट्रिय विद्यालियों की स्थापना हो बहुत से विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूल कॉलिजों की पढ़ाई छोड़ दी, बहुत से शिक्षक भी उनसे इस्तीफा देकर निकल आए बहुत से मशूर वकीलों और बेरिस्ट्रों ने अपनी वकालत छोड़ दी और राष्ट्री आंदोलन में शामिल युद गई विठ्थल भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आदि, आंदोलन के प्रमुख नेता थे मौलाना मुहम्माद अली, मौलाना शौकत अली, मौलाना अबुलकलाम आजाद, और डॉक्टर अंसारी गांधी जी को दक्षन अफ्रीका में काम करने के लिए केसरे हिंद का जो स्वर्ण पदक दिया गया था वो उन्होंने लोटा दिया गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने सर की उपाधी सरकार को लोटा दिया सुभाष चंद्रबोस ने ICS से इस्तीफा दे दिया सैकड़ों लोगों ने ब्रिटिश सरकार से मिले खिताब और पदक लोटा दिये बिहार के सीनियर बारिस्टर मजरूल हक जो नवाबों जैसा जीवन जी रहे थे और आलिशान कोठी में सुख सुविधाओं से भरे वातावरण में रह रहे थे गांधी जी के प्रभाव में ऐसे आये कि उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया और गंगा के किनारे दीघा घाट पर एक छोटे से बंगले में रहने रगे बाद में उन्होंने सदाकत आश्रम बनवाया जो आगे चलकर राष्ट्रिय गतिविध्यों का केंद्र बना जगा जगा विदेशी कप्रों की होली चलाई ते स्वदेशी चीजों का चर्खों का विशेशकर खदर के हाथ से बुने तते कप्रों का प्रचार बढ़ने लगा शराब और विदेशी कप्रों की दुकानों के सामने कॉंग्रेस के स्वयम सेवकों ने देश भर में धरना देना शुरू किया और लोगों से उन्हें न खरीदने की बात पर है असरयो गांदोलन जैसे जैसे तेज हुआ बिटिश सरकार ने उसे कुचल देने के लिए उतनी ही तेजी से दमन चक्र चलाया जगा जगा शांति पूर्ण स्वयम सेवकों और सत्याग्रहियों को पीटा गया और उन्हें गिरफ़तार करके जेलों में डाल गया अली बंदू मोतिलाल नहरू चित्रण जन्दास लाला लाश्पत गया मौलाना आजाद आधी तमान नेताओं को गिरफ़तार करके जेलों में बंद कर दिया गया गांधी जी के इस असहयोग आंदोलन में राश्टवात राज्वी और धर्म का अनोखा मिश्रण था पंडित जवाहरलाल नह्रू के शब्दों में वो जन्ता जिसका मनोबल तूट रहा था जो पिछड़ी और बिखरी हुई थी अजाना कुण बैठी उसने अपना मस्ता कूँचा किया और देश्व्यापी संयोक्त कारेवाही में अनुशासित ठंक से सनलग्ण हो गए हमने महसूस किया कि उसकी यही कारेवाई उसे अजय शक्ति प्रदान करेगी उस समय गांधी जी और उनके हजारों आस्थावान कारेकरता देश भर में फैल गए थी और उन्होंने नगरों और गाउं में असहयोक का संदेश प्रचारित कर दिया गांधी जी का प्रभाव ऐसा था कि सारे देश में उनकी बात सुनी और मानी जा रही थी उन्होंने असहयोक का अर्थ बड़ी सरल भाषा में समझाया था बुराई और भलाई में अंधेरे और उजाले में कभी सहयोक नहीं हो सकता इसी तरह भारती जन्ता में और उसके हितों की विरोधी सरकार में सहयोक संभव नहीं है